अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब बिल्कुल ठीक होंगे। Welcome back to my channel life with HiraHashaam शाम। और जैसा कि आप मेरे ड्रेसिंग पे आज देख रहे हैं, शॉल्स पड़ी हुई हैं और आपकी तरह मैंने भी गर्मी सर्दियों के कपड़े निकालने शुरू किए हुए। तो मैंने कहा चलें आपको बताती हूँ कि मैं अपनी शॉल्स कैसे सेट करती हूँ। और वैसे अभी भी मैंने लॉन ही पहनी हुई है, लेकिन फिर भी थोड़ी थोड़ी अब सर्दी है कि बाहर निकलते हुए सर्दी लगती है। और ड्रेसिंग का मेरा सारा ये गंद यहाँ पे पड़ा हुआ है और मैंने यहाँ पे ये सारी अपनी दुकान लगा ली है। किट में कपड़े रख लेती हूँ, अरेंज कर लेती हूँ, मतलब वो सीधे सीधे आपको मिल भी जाते हैं और बड़े तरतीब वाइज पड़े होते हैं। और मैं भी ऐसे ही करती हूँ कि शॉल्स अलग से रख लेती हूँ और हर चीज़ अलग अलग मेरी पड़ी होती है और मुझे पता होता है कि कौन सी चीज़ कहाँ पे पड़ी हुई है, तो बहुत आसानी रहती है। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि मैं इसमें ये देखिए मैंने छोटी छोटी फोल्ड बना के रख ली हुई है इसकी, और ये मैं सारी इसमें रखती जाऊँगी। ये देखिए मेरी शॉल है, ये मैंने लाइमलाइट से ली थी और इतनी लाइट वेट और बहुत गर्म शॉल है, ये बहुत अच्छी है। अच्छा जी, एक शॉल इसमें आ गई। और ये मेरी शॉल है निशात की, बहुत लाइट वेट और बहुत हल्की फुल्की सी है, लेकिन बहुत गर्म है ये, मतलब बहुत अच्छी रहती है। और कलर देखें इसका कितना प्यारा है। और मेरी बहन ने भी ली थी, उसका कलर स्किन कलर था, मेरे पास स्किन ऑलरेडी थी तो मैंने ग्रे कलर की ले ली। तो इसके बाद जी ये देखें, ये ब्रेकआउट की है और ये अच्छी मोटी वाली जो शॉल होती है ना, ये वो है। और बस सॉफ्ट सॉफ्ट चीज़ ली हो तो वो आपको ज़्यादा सही लगती है, मतलब बहुत हैवी चीज़ लेने से बेहतर है। मैं तो छोटे छोटे स्टॉलर ही लेती हूँ, मेरे तो यही चल जाती हैं। ये भी मेरे बहुत सूटों के साथ चल जाता है। मुझे ज़्यादा थ्री पीस बनाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, या मैं शर्ट्स ले लेती हूँ या मैं टू पीस ले लेती हूँ। और शॉल्स तो मेरे पास वैसे ही आ, हर कलर की हैं। और ये मुझे याद नहीं है ये कहाँ से ली थी, अब मुझे भूल गई है। तो ये भी बहुत प्यारी है। अच्छा जी, ये कॉगट से ली थी, ये भी बहुत अच्छी शॉल रही है और ये मैंने बहुत ली है, बहुत ज़्यादा चल जाती है ये हर किसी के साथ। और ये भी देखें जी, ब्रेकआउट की शॉल है, ये फंक्शनल भी काम आ सकती है। और मेरे मतलब मैं शादी वगैरह पे जाऊँ तो मैं ये भी ले जाती हूँ। ये ग्रीन शॉल मैंने ली थी, मैं ज़्यादा बड़ी वाली शॉल लेती नहीं हूँ, लेकिन ये मुझे बहुत पसंद आई थी और इस ये कलर मेरे पास था भी नहीं, तो मैंने कहा चले ले लेते हैं। ये भी बहुत प्यारी मेरी शॉल है, निशात की है ये, और ये भी बहुत ज़बरदस्त है। ये देखिए सारी शॉल्स मेरी मतलब ये सीक्वेंस वाइज आ गई हैं और अब मैं, मुझे पता है कि मेरे कौन सी शॉल कहाँ पे पड़ी हुई है और मैं आसानी से निकाल सकती हूँ। जी, एक शॉल ये है, ये भी मैंने लाइमलाइट से ली थी। आ, उनके पास ये ना बड़े अच्छे स्टॉलर आए थे तो मैंने दो ले लिए थे। एक वो मैंने आपको स्किन दिखाया और एक ब्लैक, मतलब एक जैसी मैंने दो ले ली थी, मुझे बहुत अच्छी लगी थी। और एक शॉल मेरी ये है, ये भी शायद ब्रेकआउट की है या कोगर की है, मुझे ये याद नहीं है, लेकिन अब बास्केट बहुत फुल हो चुकी है, ये नहीं आ सकती ऊपर, ये मैं वैसे ही ऊपर रख दूँगी इसके। तो ये देखें जी, इतनी ज़्यादा शॉल थी और इतनी सी बास्केट में आ गई हैं। थोड़ी सी बास्केट और बड़ी होती ना तो मुझे ही लग जानी थी। और ये वाली मेरी शॉल देखें, इतनी ये सॉफ्ट है कि मैं आपको क्या बताऊँ। ये खैर मेरे निशात के सूट के साथ की ही है, तो सूट भी ऐसा है और शॉल तो ऐसे है जैसे आपने, इतनी सॉफ्ट है कि टावल लिया हुआ है। और कलर तो मुझे शॉल देख के लगता है मेरी अम्मी की शॉल है, क्योंकि मेरी अम्मी इसी कलर के ज़्यादा कपड़े पहनती थी, ब्लू ग्रे, बस वो उनको हर सूट में ग्रे कलर ही चाहिए होता था या ब्लू कलर। तो ये बिल्कुल लगता है जैसे मेरी अम्मी की शॉल है। उम्मीद है आपको मेरी सेटिंग पसंद आई होगी। तो मेरी वीडियो को मस्ट लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो मुझे कमेंट ज़रूर करें आपको कैसी लगी। तो टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।